आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम देखने वाले हैं computer awareness. Computer awareness में फंडामेंटल कंप्यूटर से जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, आज हम उनको डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के वीडियोस रेगुलरली मिलते रहे। Blaise Pascal has developed first mechanical calculator in 1642। ये आपको याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 1642 में ब्लेस पास्कल ने फर्स्ट मैकेनिकल कैलकुलेटर बनाया था। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि बाद में इस मैकेनिकल कैलकुलेटर को चार्ल्स बेबेज के द्वारा कन्वर्ट कर दिया गया था ऑटोमेटिक कैलकुलेटर, और जिसे हम कंप्यूटर के नाम से जानते हैं इन 1833। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और चार्ल्स बेबेज को नोन, चार्ल्स बेबेज जो है he is known as father of computer. ठीक है, या बोल सकते हैं फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है Lady Ada Augustus developed first computer program. ठीक है, ये आपको याद रखना है क्योंकि ये बहुत बार पहले भी पूछा जा चुका है, कौन डेवलप किया था फर्स्ट कंप्यूटर प्रोग्राम। तो first computer program developed by Lady Ada Augusta. ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये चार्ल्स बेबेज के ही स्टूडेंट थी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, JP Eckert and John Mauchly invented first digital computer, जिसका नाम पड़ा ई एन आई ए सी। ठीक है, इनैक आप कह सकते हैं इन 1946। इनैक का फुल फॉर्म आपको जानना बहुत जरूरी है क्योंकि एग्जाम में ये पूछे जा सकते हैं। ठीक है, electronic numerical integrator and calculator. तो ये यहाँ तक था जितना भी कंप्यूटर का फर्स्ट फेज था। अब हम देखते हैं कंप्यूटर के बारे में कुछ और डिटेल्स में। कंप्यूटर जो है दो पार्ट में डिवाइडेड है, फर्स्ट है हार्डवेयर एंड दूसरा है सॉफ्टवेयर। ठीक है, हार्डवेयर के बारे में हम ज़्यादा नहीं देखेंगे क्योंकि हार्डवेयर के रिलेटेड उतना ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं, तो सॉफ्टवेयर के रिलेटेड हम क्वेश्चन देखेंगे। वैसे भी हार्डवेयर बहुत बड़ा पार्ट नहीं है। ठीक है, बस इतना जान लीजिए हार्डवेयर जो है, हार्डवेयर जो है वो क्या करता है, फिजिकल काम करता है, फिजिकल वर्क करता है कंप्यूटर का। सॉफ्टवेयर जो है वो मेन पार्ट है, software tells hardware to do what to do. ठीक है, क्या करना है वो हार्डवेयर को सॉफ्टवेयर बताता है। ठीक है, और सॉफ्टवेयर क्या है, सॉफ्टवेयर एक कंप्यूटर प्रोग्राम है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। ठीक है, सॉफ्टवेयर जो हम कहते हैं एक सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर एक कंप्यूटर प्रोग्राम है। और कोई भी कंप्यूटर का जो मेन सॉफ्टवेयर आप अगर बोले, मेन सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम को। ठीक है, कोई भी कंप्यूटर का जो मेन, मेन सॉफ्टवेयर है वो है ऑपरेटिंग सिस्टम। इसी तरह आपको याद रखना है, जैसे मोबाइल का अगर पूछा जाए, कोई भी सेलफोन का पूछा जाए तो हो सकता है एंड्रॉयड हो सकता है, उसमें आईओएस हो सकता है, वो मेन सॉफ्टवेयर है। ठीक है, अगर लैपटॉप का पूछा जाए तो वो मैक हो सकता है, अगर एप्पल का हुआ लैपटॉप, अगर और किसी कंपनी का हुआ तो विंडोज़ का हो सकता है। ठीक है, इसके साथ लिनक्स भी हो सकता है। ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, सॉफ्टवेयर आर ऑफ थ्री काइंड। ठीक है, ये आपको देखना है, software are of three kind, application software, system software और यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। कोई कोई बुक में दो टाइप भी दिया हुआ है, लिखा हुआ है दो टाइप है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और सिस्टम सॉफ्टवेयर, लेकिन बेसिकली तीन टाइप के होते हैं ये। ठीक है, ये आपको याद रखना है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, सिस्टम सॉफ्टवेयर और यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, ये तीनों आपको जान लेना है क्या क्या है इसमें। इसमें से भी क्वेश्चन बन सकते हैं और पहले भी इसमें से क्वेश्चन बन चुके हैं और पूछे जा चुके हैं एग्जाम में। ठीक है, तो application software is design to solve particular problem for users. Particular problem को सॉल्व करने के लिए एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर यूज किया जाता है। ठीक है, System software it act as interface interface between hardware of computer and application software, ठीक है, ये याद रखना है आपको। सिस्टम सॉफ्टवेयर नाम से ही पता चलता है, computer जैसे पूरा एक सिस्टम है उसका सॉफ्टवेयर, तो वो किसके किसके बीच काम करता है, interface between hardware and application software. Application software कोई एक पर्टिकुलर काम करने के लिए यूज किया जाता है यूजर के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं जो सॉफ्टवेयर है वो है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Utility software is use to analyse, configure, optimise and maintain computer system, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। हो सके तो इन सबको नोट डाउन कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या है ये आपको जानना है, सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है ये भी आपको जानना है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है ये भी आपको जानना है, ये सारे इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं जहां से क्वेश्चन बनता है वो है बायोस। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। बायोस का फुल फॉर्म आपको याद रखना है। रोल ऑफ बायोस क्या है, role of BIOS is to load and start operating system. Function बोल सकते हैं, रोल बोल सकते हैं। बायोस का क्या है, load and start operating system. Operating system मैंने पहले ही कह दिया था कि मेन सॉफ्टवेयर है, किसी भी computer का जो मेन सॉफ्टवेयर है वो है ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तो बायोस इस और एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है बायोस से, बायोस कहाँ पे स्टोर होता है, तो बायोस जो होता है वो रोम में स्टोर होता है, ठीक है, रोम के चिप में स्टोर होता है बायोस। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं कंपाइलर क्या होता है। देखिए compiler is a special type of program that transform source code into binary code. देखिए मान लीजिए कोई भी प्रोग्रामर है वो 10 लाइन का high high level programming language लिखता है, ठीक है, 10 लाइन का हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लिखता है। अब तो यह हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसे तो समझ में नहीं आएगा computer, क्योंकि computer को हरदम लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ही समझ में आता है। तो कंपाइलर क्या करता है, इस पूरे प्रोग्राम को कंपाइल करके उसे किस में ट्रांसफर कर देता है, बाइनरी कोड या मशीन लैंग्वेज में ट्रांसफर कर देता है, जिसको computer को समझ में आ जाता है। इसी तरह और एक चीज़ है कंपाइलर के साथ साथ इंटरप्रेटर। देखिए इंटरप्रेटर कंपाइलर दोनों सेम ही काम करते हैं, लेकिन थोड़ा अलग वे से। डिफरेंस क्या है, कंपाइलर पूरे, मान लीजिए 10 लाइन का प्रोग्राम है, तो कंपाइलर इस पूरे 10 लाइन के प्रोग्राम को एक साथ ही कंपाइल करके इसे बाइनरी कोड में ट्रांसफर कर देगा, लेकिन इंटरप्रेटर जो है वो एक एक लाइन को बाइनरी कोड में ट्रांसफर करेगा। एक लाइन लेगा उसको आगे ट्रांसफॉर्म करेगा बाइनरी कोड में, फिर दूसरे लाइन लेगा उसको ट्रांसफॉर्म करेगा बाइनरी कोड में। तो यही डिफरेंस है, ठीक है, और दोनों सेम काम करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं लोडर। लोडर क्या है, loader is a special type of program that copies program from storage device to main memory, ठीक है, where they are executed. Loader क्या करता है, कॉपी करता है, कहाँ से प्रोग्राम कहाँ से कॉपी करता है, स्टोरेज डिवाइस से मेन मेमोरी, और जहां पर वो एग्जीक्यूट किए जाते हैं। इतना जानना बस इतना ही सफिशियंट है लोडर के बारे में। यहाँ से क्वेश्चन अगर बनेगा तो यही बन सकता है। उसके बाद लिंकर जो है, लिंकर क्या है, लिंकर जो है program that combines object module to form an executable program. Object module किसे कहते हैं, कोई भी प्रोग्राम, कोई प्रोग्राम आप लिखते हैं तो उसे कह सकते हैं ये एक ऑब्जेक्ट मॉड्यूल है, ठीक है। तो लिंकर जो है ऑब्जेक्ट मॉड्यूल के साथ कंबाइन करता है ताकि वो एग्जीक्यूट कर सके वो प्रोग्राम को, ठीक है, ताकि वो एग्जीक्यूटेबल हो सके वो प्रोग्राम, ठीक है। ये है लिंकर का डेफिनेशन। इतना आपको नोट डाउन कर लेना है, बस ये सफिशियंट है। उसके बाद आता है high level programming language. High level programming language है रिटर्न बाय प्रोग्रामर। हम पहले ही आपको बोल दिए थे हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो है ये किसके द्वारा लिखा जाता है, प्रोग्रामर के द्वारा लिखा जाता है, क्योंकि लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आमतौर पे कोई प्रोग्रामर लिख नहीं सकता है, वो बहुत डिफिकल्ट होता है, ठीक है। लेकिन हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो होता है वो समझ में नहीं आता है कंप्यूटर को, वो सिर्फ लो लेवल लैंग्वेज ही समझ सकता है। तो हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या क्या होते हैं, Java, Python, C plus plus, ये कुछ एग्जाम्पल है हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का। अब देख लेते हैं low level programming language. Computer understand low level programming language, computer को लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज समझ में आता है। खास करके कंप्यूटर जो समझ में आता है वो आता है वन एंड जीरो, ठीक है। वन और जीरो ये समझ में आता है, वन और जीरो ये कंप्यूटर को समझ में आता है। ट्रू और फॉल्स बोल सकते हैं या ऑन और ऑफ भी इसे कह सकते हैं। असेंबली लैंग्वेज इसका एक एग्जाम्पल है, ठीक है। तो लो, लो लेवल हाई लेवल ये आपको समझ में आ गया। अब नेक्स्ट देखते हैं जो थोड़ा मेमोरी थोड़ा देख लेते हैं, मेमोरी से भी क्वेश्चन बनता है। तो फोर बीट जो बीट जो है ये स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ मेमोरी है, ठीक है। तो फोर बीट में एक निबल होता है, ये आपको याद रखना है। यहाँ से क्वेश्चन पहले ही बन चुका है, कितना बीट में एक निबल होता है, तो फोर बीट में एक निबल होता है। एट बीट में वन बाइट होता है, ठीक है। एट बीट में वन बाइट होता है, या दो निबल में एक बाइट होता है, ये भी आपको याद रखना है। याद तो रखना नहीं है, बेसिकली ये होते हैं, और बस आप एक बार देख लीजिए आपको याद हो जाएगा, ठीक है। और स्मॉलेस्ट यूनिट जो मेमोरी का होता है वो होता है बीट। फोर बीट में वन निबल होता है, एट बाइट में, सॉरी एट बीट में वन बाइट होता है, और hundred sorry one zero two four bytes में वन किलो बाइट्स होता है, ठीक है। देखिए कोई भी फोन में देखते हैं ये कोई भी इमेज वो कितना मेमोरी स्टोर करता है उसमें लिखा रहता है, ठीक है, इतना के बी, हंड्रेड ट्वेंटी के बी या थ्री हंड्रेड सिक्सटी के बी, तो एक सौ चौबीस बाइट में एक किलो बाइट होता है, वही के बी का फुल फॉर्म है किलो बाइट्स। इसी तरह hundred one zero two four K B में एक गीगाबाइट होता है, ये भी आपको याद रखना है। वन जी बी कितना में होता है, one zero two four kilo bytes में वन गीगाबाइट होता है। इसी तरह one zero two four gigabytes में वन टेराबाइट्स होता है। इस तरह one sorry one zero two four terabytes में वन पेटाबाइट्स होता है। तो ये सब आपको याद रखना है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पूछे जा सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट थोड़ा देख लेते हैं, कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं जो कंप्यूटर के रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है, इसीलिए इन फैक्ट्स को हमने मेंशन कर रखा है। First computer made in India was Siddharth, यह नाम आपको याद रखना, first computer made in India was Siddharth. First manufacture किसके द्वारा किया गया था, मैन्युफैक्चर किया गया था इलेक्ट्रॉनिक्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया था। फर्स्ट कंप्यूटर था वो था सिद्धार्थ। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, first super computer of the world was Cray K one S, ठीक है, ये आपको याद रखना है, Cray one, Cray K one S, ठीक है, first super computer of world. Next देख लेते हैं, first practical digital computer was UNIVAC, ये भी आपको याद रखना है। फर्स्ट प्रैक्टिकल डिजिटल कंप्यूटर जो था वो था यूनिवैक, ठीक है, ये नाम भी आपको याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देख लेते हैं, laser printer are the fastest printer, ठीक है, बहुत सारे प्रिंटर्स होते हैं, पांच छह टाइप के होते हैं, जैसे डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है, लेजर प्रिंटर होता है, इस तरह पांच छह टाइप के कंप्यूटर होते हैं, लेकिन सॉरी प्रिंटर्स होते हैं, और इसमें से जो लेजर प्रिंटर है सबसे फास्टेस्ट प्रिंटर है, ठीक है। अगर पूछा जाए फास्टेस्ट प्रिंटर कौन सा है तो लेजर प्रिंटर सबसे फास्टेस्ट है।
उसके बाद देख लेते हैं December two is observe as computer literacy day, ये भी आपको याद रखना है। दिसंबर टू इसे ऑब्जर्व किया जाता है पूरे वर्ल्ड वाइड में, ठीक है, पूरे वर्ल्ड में इसे ऑब्जर्व किया जाता है as a computer literacy day. तो वीडियो यहीं तक था। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसके बाद हम आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत इंपॉर्टेंट है वो उसका वीडियो भी बना के आपको जरूर देंगे computer Awareness का। तो चलिए वीडियो यहीं तक था, तब तक के लिए all the best, thank you.